जम्मो कश्मीर में विधानसवा चुराव की तयारियों के बीच नाश्र कांट्रेंस के अध्यक्ष पपूर वुख्य मंत्री डॉक्टर फारक अदुल्ला ने का कि लोग केंद्र के गुलाम नहीं हैं बलकि वो अपनी जमीन के असलीब मालिक है बढ़गाम में मीडिया कर्मि को संबोधित करते वे भाजपा समर्थकों पर उन्होंने सक्ट किपनी की उन्होंने कहा कि ये लोग होश में आएं भाजपा प्रदीश अध्यक्षी रविंद्र डैना ने नौशेरा विधान सवाच्षेत्र से अपना नामंकन पत्र दाकिल किया अध्यक्षी रविधान सवाच्षेत्र से नामंकन धरा इसरान हजारों की तादाद में समर्थकों के साथ भविर रोड शोर निकाला किया उनके साथ जम्मु कश्मीर चुनाओ प्रभारी राम माध्व भी मौजूद रहे नामंकन के बाद रविंदर डायना ने एक जन्सभा को संबोधित किया उन्होंने का की पूरे जम्मु कश्मीर में भाजपा की लहर है उन्होंने का की भाजपा की हजारों लाखों कारे करता चुनाओ अभ्यान में बड़े उच्सा और जनून के साथ भाग ले रहे है उन्होंने का की आने वाले समय में भाजपा की सरकार होगी रूस के राश्पती ब्लादमीर पुतीर ने युक्रेन युद्ध को लेकर बड़ा बयान दिया है उन्होंने का की रूस युक्रेन के भी शांतिवारता के लिए भारत, चीन और ब्राजिल मध्यस्तता कर सकते हैं एक कारिकरम के दुरान पुतीर ने गा की रूस युट्रेन की जंग शुरू होने के एक हफ्ते बाद ही इस्तामबूल में हुई बाजपा के शांतिवारता को लेकर एक प्राथमिक समझोते पर स्यमती बनी थी लेकिन इस समझोते को कभी लागूर नहीं किया गया अब अगर फिर से मध्यस्ता की बादची शुरू होती है तो इस्तामबूल में हुआ प्राथमिक समझोता इस बादचीत का हधार बन सकती है पंजाब के बाद अब जम्मू नशे का ट्रांजिट कैंप बन गया है पेरेंट्स नशे के खिलाफ लड़ाई लड़ रही टीम जम्मू के प्रधार जुरावर सिंग वपुलिस रिकॉर्ड्स के मताबिक पिछले आठ महीनों में एक सो पचास ही वकोन की हिरोईन चिट्टे की ओवरडोस से मौत हो चुकी है माए तड़ रही है घर उजड रही है लेकिन राजनितिक पार्टियों के लिए विधानसमा चुराव में ये मुद्दार नहीं है हिरोईन का इस्तमाल करने वाले जमू कश्मीर में चार वर्षों में दोगने हो गए है नशाद चुडाने के लिए अस्पताल में पहुंचने वालों की संक्या भी दोगनी हो गई है परन्तु जमू कश्मीर राजजी की कॉंग्रेस बीडीपी नाशन कांफरेंस अपनी पार्टी वा पीपल्स कांफरेंस इसे चुनावी मुद्दा बनाने में असफल रही है संजे निरुपम ने कहा कि कॉंग्रेस और NCP शरत पवार से मिलकर उद्दव ठाकरे को सांगली से बाहर कर दिया जल्दी दोनों मिलकर उनको महराश से भी बाहर कर देंगे शिवसेना UBT, NCP शरत और कॉंग्रेस के बीड कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है भाजपा ने आरोप लगाया कि कॉलकता में जिस अस्पताल में डॉक्टर से दिशकर्म और हत्या की गई थी उसके टॉइलेट रूम को तोड़ने का आदेश अस्पताल के प्रवुक डॉक्टर संदीव घोश ने दिया था बादपा का आरोप है कि टॉलेट को तोडने का आदेश 10 अगस्त को ही दे दिया गया था जबकि डॉक्टर से दिशकर्म की जगन निवारदा 9 अगस्त को ही लोगों के सामने आई थी आरोप है कि डॉक्टर को इस घर्टा को चिपाने के लिए सरकार के स्तर से निर्देश दिया गया था हलाकि विवाद बढ़ने के बाद संदीब भोश को विरफतार कर लिया गया अभी वो CBI की हिरासत में है